ब्रेक के बाद स्वागत है आप सभी का और इसी के साथ ही एक वाफ फिर से नज़र डालेते हैं आज की हेड्लाइन्स पर चोटा पदल मैदान में स्जे मदन कुमार में पठाके विक्रिताओं को किया दुकानों का आवंटर अन्यस्थान पर दुकाने लगाने पर होगी कारवाही बैंक के इंटरव्यू में होता है राजनीती दवाब नहीं हो पाता है योग्या उमिदबार का चयन आरोप लगाया सेवा निर्मिज चनलर मैनेजर केसी चुहान ने चन्डिगड के फोटोग्राफी प्रशिश्रू ने किया हिमाचल दर्शन हिमाचल दर्शन फोटो गैलरी में पुरानी चित्रों को देख कर हुए अचाप फेड़ और लकडी से तेल और फूलों से खुश्पु निकालने की उद्योग ने दीशफर में बनाई पहचान सुरिंदर मोहन गुपता को भारत सरकार ने रास्चे पुरुसकार से किया समानित सेव संस्था मनाली समय समय पर कई समाजी कारियों में अपना युगदान तेती रहती है इसी कड़ी में सेव संस्था मनाली ने गवर्मेंट सिनियर स्केंडरी स्कूल की बौंडरी दिवार पर पेंट किया और लोगों को पेंटिंग के माधिम से सवच्था के पृति जागूर करने का प्रयास किया सेव संस्था मनाली ने गवर्मेंट सिनियर स्केंडरी स्कूल की बॉंडरी दिवार वर पेंट किया और लोगों को पेंटिंग के मादिम से सवच्था के वरति जागुर करने का प्रयास किया सेव संस्ता के संस्तापक सदसय सनी शर्मा ने बताया कि संस्ता बवीन समाजी कारे में अपनी भूमिकान निभारी है उन्होंने बताया कि इस पेंटिंग में सवच्ता परेवन बहुत देशवक्ती के तस्वीरे दिर्चाई जाएंगी ताकि दिवावली के आने से पहले मनाली स्वच और सुन्दर दिखे ताकि यहां आने वाले प्रेटक एक अच्छा मैसेज लेकर यहां से वापिश जाए बता दे कि इस संस्ता के साथ अब तक 25 से जड़ चुके हैं जो संस्ता के हर कारे में अपनी भूमिकार निभा रहे हैं के चैनल के लिए मनाली से शीवरामरानागी रिपोर्ट SMC अध्यापकों को इस महंगाई के दौर में केवल 6,000 रुपे मासिक वेतन के साथ गुजारा करना पड़ रहा है इसी विरोसरूब अन्य मांगों को लेकर SMC अध्यापकों ने पड़ल मैदान में एक बैठक का आयजन किया और विचार में मर्श किया SMC अध्यापकों का कहना है कि 2012 से SMC अध्यापकों की भरतियां की जा रही है और तबी से इनका वेतन 6,000 रुपे निधायत किया गया है जिसे आज दिन तक नहीं बढ़ाया जा रहा है उन्होंने इप्ताय कि वहीं मैदान मेला अध्यापकों के लिए मैडरनेटी लिव का प्रापधान भी नहीं रखा गया है उन्होंने रोज शहर करते हुए काहा कि सरकार दोरा पिरियेड अधार पर रखे गए SMC अध्यापकों के लिए कोई ठोसनीती नहीं बनाई गई है और आज तक SMC टीचर्स की जो भरतियां चली हुई है टीचर्स रखे जा रहे हैं उनको उस समय से लेकर केवल 6000 रुपए बिने के दिये जाते हैं और नहीं कोई छुटी का पैसा दिया जाता है 11 मेहनी की जो सिर्फ पे दिये जाती है उसके बाद लेडिज टीचर्स को कोई भी maternity leaves नहीं दी गई है उसके बाद जो अन्यों जो सुविधाएं किसी भी अधिकारी को या किसी भी जो भी गवर्मेंट के इंप्रॉई होते हैं उनको सुविधाए जी जाते हैं बिल्कुल भी नहीं है और साथ में हमारी समस्थ हैं यह हैं कि जो पिरियड आधार पर टीचर रखेंगे कोई policy नहीं बनाई है गवर्मेंट ने जो जबकि इतने समय से काम कर रहे हैं और बिल्कुल इमानदारी से हमारा जो रिजल्ट रहता है हमेशा जो बहुत अच्छा रिजल्ट दिया है समसी टीचर ने परंतु उसके बावजूर भी सरकार हमारे को इगनोर करी है इस मैटर में हमने यहां पर मीटिंग और यहां पर लगवग इस समय सतर असी टीचर यहां पर मीटिंग में हैं और कुछ बेशक नहीं आये हैं किसी कारण कार्य अव्यस्ता के कारण परंतु फिर भी हमारी डिस्टिक में लगवग साड़े चार पांस उस्टू जो है टीचर आजगल काम कर रहे है वही इस तुरहन स्कूल मनेजमेंट टीचर यूनियन की कारेकारनी का गठन भी किया गया जिसमें बेसर सिंग को परधान खेमराज कॉंडल को जनरल सेकेटरी और यादव कुमार को ट्रेजर चुना गया वही इस मौके पर नवनिक्त परधान ने अपने कारेको पूर निष्टा के साथ करने की बात कही की करिप्पा करेंगे बैटक में लगबग 80 SMC अध्यापकों ने भाग लिया कैमरा परसन यूगल के साथ ब्यूर रिपोर्ट के चैनल मंडी ले लगदाक के बाद अब लहास पिती में भी देश का दूसरा सबसे उंचा एरपोर्ट बनेगा स्मूदर तल से करीब 12,000 फूट की उंचाई पर बनने वाले इस एरपोर्ट से घाटी के प्रेटन कारवारों को गती मिलेगी सामडिक लिहास से भी यह मतपुन साबित होगा प्रेटन विभाग जंजातिय जिला लहास पिती में एरपोर्ट बनाने की योजना पना रहा है साल के छे महिने बरफ की कैप में रहने वाली खाटी अब दुनिया के सैलानियों के लिए पसंदिदा सेरा कहा पन सकती है प्रेटन विभाग ने लहाल स्पिती प्रशाषन से एरपोर्ट के निर्मान को लेकर स्थान चीनित कर रेबन्यू रिकॉर्ड समेथ दस्ता वेच बेच मांगे है प्रशाशन ने भी लहॉल के तीन और स्पिती के दो स्थान चीनित कर तारंबिक प्रतुया शुरू कर दी है बताया जा रहा है कि अगर लहॉल स्पिती में एरपोर्ट के निर्माण का रास्ता साफ पुला तो वही माचल में देश का दूसरा सबसे उंचाई पर एरपोर्ट होने का गौरव हासिल होगा अभी तक ले में करीब 15,000 फुट उंचा देश का सबसे उंचा एरपोर्ट है तहसीलदा लहॉल होशियार सिंग ने एरपोर्ट निर्माण को लेकर प्रेटन विभाग से चिठी मिलने की पुष्टी की है उनके मुताबिक प्रेटन विभाग के निदेश के बाद रेवन्यू और वन विभाग को थान पटन, रिवलिंग, पटसेड, लोसर और रेंग रिंक में एरपोर्ट की संभावनाय तलाशने के आदेश दी है इन पांचो स्थानों की पेमाईश के वाद रेवन्यू रिकॉर्ड समेथ नक्षा प्रेटन विभाग को भीज़ा जाएगा बता दें कि एरपोर्ट बनने से लहाओ सिती दुनिया की प्रेटन मांचितर में उभरने के साथ देश को इसका सामरिक फाइदा मिलेगा बताया जा रहा है कि इस एरपोर्ट को प्रेटन के साथ अपार्थ काल के दुरान सामरिक लिहाद से भी इस्तिमाल किया जा सकता है प्रशाशन ने जिन पांच सानों को चीरिद किया है ये अंतरास्ट्य सीमा से सटे हैं यहां रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए ब्रेक के बाद भी खबरों का स्लसला यूहीं जारी रहेगा आप दिक्ते रही के चैनल गुपता शॉल इंपोरियों जहां आप पाएंगे बेहतरीन व उच्च क्वालिटी की शॉल की विस्तृत विराइटी यहां प्योर वूलन कुलू शॉल, कश्मीरी शॉल, अंगोरा शॉल, कैश्मिलान शॉल, फैदर शॉल, पश्मीना शॉल के साथ ही शॉल की और भी बहुत सी वराइटी उपलब है तो देर ना कीजिए और आज ही पहुंचे गुपता शॉल इम्पोरियम, सब्जी मंडी के साथ नेर्चौक दिस्टिक मंडी, मोबाइल 94591-25400 चल आजा सेल्फी ले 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 ते सल्फी का पुखा चलाजा सेल्फी ले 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 सल्फी का पुखा चराहत चला जा सेटे चला जा सल्फी ले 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 चला जा सल्फी ले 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 सल्फी का पुखा चराहत चला जा सल्फी ले सल्फी का पुखा चराहत चला जा सेटे जलाजा सल्फी ले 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 जलाजा सल्फी ले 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 जलाजा सल्फी ले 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 अपने फोटो के साथ अपना नाम वा पता लिखना ना बोले आपको करना क्या है सिर्फ अपनी फोटो को हमें इमेल के जरीए या वट्साइफ के जरीए बेजना है जिससे आप इस कॉंटेस्ट में हिस्सा ले सकते हैं अभिलाशी अरवेदी कॉलेज में आयोजित फ्रेशर पार्टी में कनेका मिस फ्रेशर जबकी गौरब को मिस्टर फ्रेशर चुना गया फ्रेशर पार्टी में अभिलाशी उनिवस्टी के चांसलर डॉक्टर आर के अभिलाशी ने बतौर मुखेती थी शिर्कत की अभिलाशी उनिवस्टी के अभिलाशी आरवेदी कॉलिज एंड रिसर्च इंसिचूट एंड हॉस्पिटल के B.A.M.S. के सिन्य छात्रों ने अपविभाग के नए छात्रों के लिए फ्रेशर पार्टी का आयोजन किया हर्शो लास के महल में आयोजित फ्रेशर पार्टी में कनिका को मिस फ्रेशर चुना गया जबकि गौरब मिस्टर फ्रेशर बने रानी बरंग को मिस दधा अभिनव को मिस्टर परसनेलिटी चुना गया वेलकम पार्टे के मुखेतिदी अभिलाशी उनिवस्टी के चांसलर डॉक्टर आर के अभिलाशी ने छातरों को संबधित करते हुए का कि आरिवेद का क्षितर बहुत ही मतवपुन्ट क्षितर है जिसमें रोजगार के सासा समा सेवा का भी मौका मिलता है डॉक्टर अभिलाशी ने का कि अभिलाशी उनिवस्टी शिगरी चैल्चाक बजार में भी इस खितर के लोगों को उत्तम दर्जे के स्वस्ति सुधायां देने के लिए एक अस्पताल खोलने जा रही है इस मौके पर युनिवस्टी के वाइस चैंसलर प्रोफेसर एच-स बन्याल और डिपार्टमेंट के दीन डॉक्टर डेके मिश्रा ने भी अभिलाशी उनिवस्टी में डॉक्टर बन ने पहुंचे छात्रों का मार्ग दर्शन किया वेलकम पार्टी में अभिलाशी निवस्टी के प्रोफेशर चांसलर इंजिनियर ललित अभिलाशी और डीन आफ स्टुडिस प्रोफेशर A.S. कुलेरिया आदी भी मौजूद रहे देशपर में कई लोग ऐसे भी हैं जो अपनी पहचान के लिए कभी काम नहीं करते बलकि उनके दोरा किया गया काम ही उनकी पहचान बन जाता है कुछ ऐसी ही कहानी है मंडी चिला के बग्गी गाओ निवासी सुरिंदर मोहन गुपता की सुरिंदर मोहन गुपता को हाली में भारसरकार ने रस्ड़िय पूरुसकार से समानित किया है आप भी चानिए सुरिंदर मोहन की सफलता की यह कहाने मंडी चिला की बलगाटी के तहट आने वाले गराम पंचायत बगी के निवासी सुरिंदर मोहन गुपता आज किसी पहचान के मोहताज नहीं है वर्ष 1980 में BSC graduate करने के बाद सुरिंदर मोहन गुपता ने अपने दम पर लकडी से तेल निकालने का उद्योग स्थापित किया उन दिनों में सुरिंदर मोहन गुपता देवदार के कटे हुए पेडों के बचे हुए ठुंटों से तेल निकालने की तरकीब जान दे थे उनकी इसी तरकीब ने उने पहचान दिलाई और देखते ही देखते सुरिंदर मोहन गुपता का यह कारोबार खुफलफुल ने लगा आज सुरिंदर मोहन गुपता के इसी क्षित्र में चार उद्योग कारे कर रहे हैं जिनके माध्यम से प्रत्यक्ष और अपर्त्यक्ष रूप से करीब 200 लोगों को रोजकार मिला है मातर 30,000 रुपए से शुरू केगे उद्योगों का आज सालाना 8 करोड का टर्न ओवर है यही नहीं सुरिंदर मोहन गुपता के उद्योगों में बने उत्पाद देश सहीद 35 विदेशी देशों में अपनी धाक चमा चुके हैं सुरिंदर मोहन गुपता को हाले में भारसरकार ने पंजाब के लुध्याना में आयोजिस समरों में Quality Products in Field of Natural Fragrance and Flavor के रस्टी पुरुसकार से समानित किया है यह पुरुसकार देश में सिर्फ एक ही उद्यमी को दिया जाता है हलांकी सुरिंदर मोहन गुपता को यह पुरुसकार केंद्रिय सुक्षम लगू एबं मध्यम उद्यम मंत्री कलराज मिश्र के हाथों मिला लेकिन इस समरों में देश की परधान मंत्री नरिंद्र मोधी भी मौचुद थे यह National Award दिया गया इंदोस्तान में जो Quality Products in Micro and Small Enterprises Natural Fragrance and Flavors के लिए हमें First Price दिया गया और यह Mystery of Micro, Small and Medium Enterprises की तरफ से मौधी की जो कारेकरम था अपने Agriculture मौच्टी लुध्याना में वहाँ पे MSME के मंत्री और दूसरे महाभान थे और उसमें हमें यह First Price दिया गया और यह Price हमें In Recognition of Manufacturing Outstanding Quality Products के लिए यह Price दिया गया इस वक्त सुरेंदर मोहन गुपता अपने बेटे और भतीजों के साथ मिलकर हरी इंडरस्टी संत भामा Enterprises, हिमालियन हरवल प्रोडक्ट और Natural Biotech प्रोडक्ट के नाम से चार उद्योगों का संचालन कर रहे हैं जो परफ्यूम, तेल, साबून, धूप और अगरवती आप अपने घरों में इस्तिमाल करते हैं उनकी खुश्बू देने का कारे इनके यही चार उद्योग करते हैं मज़ेदार बात तो यह है कि इनके दोरा तयार किये चारे Natural Oil और Fragrance का इस्तिमाल मैगी जैसी खाने की बस्तू में भी किया जा रहा है यहां बनने वाले वाइल और Fragrance तोचा के लिए पूरी तरह से सुरक्षित है क्योंकि यह पूरी तरह से Natural है और इसमें किसी भी प्रकार की Chemical का इस्तिमाल नहीं होता सुरिंदर मोहन की उद्योगों में भी अभी देवदार की लकडी से तेल, बरे, फुलनू, मुस्कवाला, जंगली, भेडा और बनहलदर के पौधों से खुश्बू बनाने का कारे किया जा रहा है सुरिंदर मोहन गुपता ने अपने उद्योगों में अब लेवर्टरी भी सापित कर दी है जहां पर तरतरा के प्रयोकर के नए-नए प्रकार की खुश्बूं को तयार किया जा रहा है इसके साथ ही सुरिंदर मोहन गुपता ने धूप और अगरवती बनाने का कारखाना भी शुरू कर दिया है और ये कारोबार भी खुश्ब फल्फुल रहा है सुरिंदर मोहन गुपता मानते हैं कि अब उनका बेटा इस कारे को नई तकनिक के साथ आगे बढ़ा रहा है जबकि इस कारे में उनका भी पूरा सयोग और योगदान है मेरा बेटा भी है और मेरे दो बतीचे भी है सुरिंदर मोहन गुपता ने कभी पहचान बनाने के लिए कारे नहीं किया लेकिन आज उनके द्वरा किया जारा कारे देशसाइत विश्व के 35 देशों में उनकी पहचान बना चुका है सुरिंदर मोहन गुपता उन लोगों के लिए एक मिसाल है जो अपनी ही प्राकर्तिक संपदा का दोहन किये बिना सिर्फ सरकारों की तरफ ताक लगाए बैठे रते हैं सुरिंदर मोहन गुपता ने आज दिन तक कोई सरकारी मदद नहीं ली बलकि उल्टा सरकारों को ही अपने उत्पादों के माध्यां से सयोग किया है आज के बुलेटिन में फिलाल इतना ही सपन ठाकर को दीजे इजाज़त नमसकार के बुलेटिन में फिलाल इतना है सल्पी का पुखा चड़ा हक चला जा सल्पी ले ले दे सल्पी का पुखा चड़ा हक चला जा सल्पी ले ले दे सल्पी का पुखा चड़ा हक चला जा सल्पी ले ले दे सल्पी का पुखा चड़ा हक चला जा सल्पी ले ले दे सल्पी का पुखा चड़ा हक चला जा सल्पी ले ले दे सल्पी का पुखा चड़ा हक चला जा सल्पी ले ले दे सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब कर दो